हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और आज Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि Alok Industries लिमिटेड का यहाँ पे चार्ट लगा हुआ है। तो इसमें एक थोड़ा बहुत न्यूज़ था और वो न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो अभी देखिए, अभी बीएसई में इसका प्राइस चल रहा है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, आप लोग देखते रहिएगा। देखिए बीएसई में इसका प्राइस अभी चल रहा है फोर्टी वन रुपीज़ और आज ये four point nine eight percent, four point nine eight percent ये आज डाउन था, मतलब इसमें लोअर सर्किट लगा हुआ था आज, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लोअर सर्किट पे है। उसके बाद ये एनएसई में thirty nine, thirty nine point zero five, zero five पे चल रहा है और ये आज four point ninety nine percent, nine nine percent down है और ये, अ, ये इसमें भी लोअर सर्किट लगा हुआ है एनएसई में भी और ये, अ, बीएसई में भी। तो इसमें न्यूज़ है, देखिए अभी एक, अ, अ, रिलायंस का, आप लोग जानते हैं कि रिलायंस ने इस कंपनी को ये बिडिंग किया था जेएम फाइनेंशियल के साथ ये, अ, फरवरी में। तो उसके बाद से इस कंपनी में मतलब कि अपर सर्किट लगना स्टार्ट हो गया था। तो अभी क्या है, अभी रिलायंस का एजीएम होने वाला है। मैं आपको बता दूं कि रिलायंस का एजीएम है फिफ्टींथ जुलाई को, ठीक है, फिफ्टींथ जुलाई को, और उसके पहले इसमें लोअर सर्किट लग रहा है। देखिए फिफ्टींथ जुलाई मतलब आज थर्टींथ है, उसके बाद फोर्टींथ और फिफ्टींथ, मतलब कल नहीं परसों, परसों इसमें, अ, अ, ये इसका एजीएम होने वाला है रिलायंस का। और रिलायंस के एजीएम में क्या है कि इसने बहुत सारा जो पैसे हैं वो उक-, इकट्ठे किए हुए हैं, one point one nine million, million rupees इसने ये लिया हुआ है, ठीक है, ये इसने रेज़ किया हुआ है इस बार। तो वो सारा चीज़ इस बार, अ, अ, ये एजीएम में दिखने वाला है और एजीएम में सब ये लोग बताएगा और फिर अगला जो प्लानिंग रहेगा, अगला प्लानिंग इसमें निकल के आने वाला है। तो वो अभी देख लीजिए इसमें कि बिजनेस मीडिया में इसने अपने स्टेक होल्डर को और ये सबको बताया गया है कि one point one point one eight, one eight trillion, आप समझते हैं कि लेस देन थ्री मंथ में, less than, less than three months में इसने, देखिए लेस देन थ्री मंथ्स में इसने one point one eight trillion, trillion इसने, अ, ये रेज़ किया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने, ठीक है, आर आई एल ने। तो ये देखिए ये सब पैसा क्यों इस-, ये रेज़ कर रहा है, इसका बहुत सारा प्लानिंग है। अभी तो Alok Industries को इसने एक्वायर किया है और उसके बाद ये मतलब जो आर आई एल है वो रिलायंस में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने वाला है। तो वो जब ही इन्वेस्ट करेगा उसमें अपर सर्किट ज़रूर लगेगा। तो देखिए अभी तो इसमें आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये लोअर सर्किट पे है अभी, लेकिन आप लोग ही बोलते हैं कि इसमें ऐसा न्यूज़ हो कि पहले ही हम लोग को पता चल जाए कि इसमें अपर सर्किट लगने वाला है। तो देखिए ये एक चांसेस है, ये एक प्रोबेबिलिटी है कि अगर ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड का फिफ्टींथ जुलाई को अगर एजीएम होता है, और पिछला बार भी जब एजीएम हुआ था तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ टेन परसेंट के सर, ये टेन परसेंट ऊपर गया था।
एट परसेंट नाइन परसेंट ऊपर गया था और टेन परसेंट टच करके ये नीचे आ गया था। फिर तो इस बार भी चांसेस है कि आर आई एल का जब ये आने वाला है, ये ए जी एम होने वाला है, तो इस बार भी मार्केट में बहुत ज़्यादा उथल उथल पुथल होगा और कम से कम पाँच परसेंट तो ये ऊपर जाएगा ही। अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आता है और जो एक्सपेक्टेड आने वाले टाइम में ये कुछ प्रोजेक्ट्स लाने वाला है तो वो बताएगा, वो बताएगा। और जियो को लेके भी, जियो को लेके भी ये बहुत बड़ा इसमें अनाउंसमेंट करने वाला है। तो ये फिफ्टींथ जुलाई को होने वाला है, ये आप लोग ध्यान रखिए। तो फिफ्टीन जुलाई को ये बहुत ही बड़ा कुछ अनाउंसमेंट करेगा। उसके पहले आप लोग इसको, इसमें अगर लोअर सर्किट है आलोक में, तो इसमें लोअर सर्किट में आप लोग बाई कर सकते हैं, आराम से बाई हो जाएगा, क्योंकि इसमें सिर्फ सेलर्स हैं और सेलर्स हैं तो आप लोग को बायर्स का ज़रूरत पड़ेगा। तो आप लोग इसमें बाई करने जाएंगे तो सिर्फ सेलर्स हैं तो वो मैच होके आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो एक बार आप लोग ट्राई कर लीजिए, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर इसमें देखें तो फिफ्टींथ जुलाई के बाद से इसमें अच्छा खासा सर्किट लगेगा, अपर सर्किट लगेगा। ये हमारा आर आई एल का फोर्टी थर्ड, ये फोर्टी थर्ड ये, ये होगा, एनुअल जनरल मीटिंग होगा। और इसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और ऑडियो विजुअल मीन से ये दिखाया जाएगा इसमें कि हम लोग का अगला प्रोजेक्ट क्या रहेगा। तो अगला प्रोजेक्ट अगर पॉजिटिव निकलता है तो बहुत ही ज़्यादा ये, ये पॉजिटिव होगा स्टॉक। और अगर आर आई एल पॉजिटिव होता है, अगर आर आई एल पॉजिटिव होता है तो ये आलोक, Alok Industries को भी खींचेगा और ऊपर की तरफ ये ले जाएगा और फिर इसमें सर्किट लगने स्टार्ट होंगे। तो अभी देखिए, अभी एक कंपनी थी रुचि सोया, आप लोगों को मैंने बत, मैं बता चुका हूँ कि रुचि सोया में बहुत दिन से एक अपर सर्किट लग रहा था, फिर बीच में इस, इसने लोअर सर्किट मारना स्टार्ट किया था और अभी कल जाके, कल और आज, आज इसमें अपर सर्किट लगा हुआ है। तो अगर ये रुचि में, रुचि सोया में अगर अपर सर्किट लगा हुआ है तो ये सारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं ये साथ में ही चलते हैं। तो कल या परसों या दो दिन में ये इसमें दो दिन के, दो तीन दिन के अंदर इसमें भी आलोक में भी अपर सर्किट इसमें देखने को मिल सकता है। तो आप लोग घबराएं नहीं, इसमें आप लोग बाई करके रखिए और अगर आपने बाई कर लिया है तो ठीक है, आप इसको होल्ड करके रखिए, और अगर आपने बाई नहीं किया है तो आप लोग इसको बाई कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, और कुछ भी अगर किसी भी शेयर्स पे अगर आपको व्यू जानना है तो आप लोग मुझे बताइए। मैं न्यूज़ के हिसाब से और रिसेंट न्यूज़ के हिसाब से और रिसेंटली जो भी इवेंट्स हो रहे हैं उनके हिसाब से आपको, अ, ये अपडेट करने की कोशिश करूँगा उस शेयर पे और आपको अपडेटेड रखूँगा। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चा-, चैनल को सब्सक्राइब कर, कर दीजिए, और, अ, अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता दीजिए। Thank you दोस्तों।